नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9NEWS में। दर्शकों, EVM को लेकर लगातार सवाल खड़े होते रहते हैं और ये कहा जाता है कि EVM बैन कर दो, ये भी कहा जाता है EVM हटाओ देश बचाओ। आखिर क्यों EVM पर सवाल खड़े किए जाते हैं जबकि चुनाव आयोग निष्पक्ष एजेंसी मानी जाती है? तो यहाँ पर EVM पर सवाल खड़े करना क्या ठीक है? लेकिन लगातार देखा जाए तो EVM का अपडेट वर्जन RVM भी आ चुका है, जिस पर सवाल खड़े किए जाने लगे हैं कि RVM भी ठीक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बैलेट पेपर ही ठीक है। लेकिन विधानसभा चुनाव में अगर RVM का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो 2023 यानी कि इसी साल नौ राज्यों के विधानसभा चुनाव होने हैं, जिस जब जबकि एक राज्य यानी कि त्रिपुरा के चुनाव तो हो भी चुके हैं, तो आठ राज्यों के चुनाव अभी बाकी हैं। तो क्या RVM का उपयोग किया जाएगा? क्या RVM से धांधलीबाजी रुक जाएगी? क्योंकि लगातार देखा गया कि मैनपुरी, खतौली और रामपुर में किस तरीके की EVM को लेकर खबरें सामने आती हैं कि EVM की बैटरी खत्म हो जाती है, EVM में धांधली हो जाती है। और आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के कई सारे नेता EVM को दुल्हन की तरह छोड़ने के लिए जाते हैं, यानी कि इतना डर था कि EVM को बदल ना दिया जाए। तो क्या फिर सच में बैलेट पेपर अब अपनी भूमिका निभाएगा? क्योंकि राज्य चुनाव आयोग की बात कर लो या फिर चुनाव आयुक्त की बात कर लो या राष्ट्रीय चुनाव आयोग की बात कर लो, ये लगातार EVM के मुद्दों को लेकर जो है चुप्पी साधते हुए आए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए तो इस EVM से मायावती को प्रॉब्लम है, वहीं देखा जाए तो अखिलेश यादव को भी प्रॉब्लम है, कई बार अरविंद केजरीवाल ने भी सवाल खड़े कर दिए। तो क्या EVM बैन होनी चाहिए? और अगर EVM बैन होती है तो क्या हमारा लोकतंत्र बच जाएगा? जो एक आंच खड़ी जा, की जाती है, एक सवाल खड़ा किया जाता है कि अगर लोकतंत्र की हत्या हो रही तो उसमें सबसे बड़ा हाथ तो EVM का है। इस तरीके के कई सारे सवाल हम लोगों ने सुनते आए हैं। लेकिन दर्शकों, क्या EVM का अपडेट वर्जन और सिर्फ और सिर्फ बैलेट पेपर है? ये बड़ा सवाल निकल कर यहाँ पर आ रहा है। लेकिन देखना ये होगा कि आठ राज्यों के विधानसभा चुनाव में क्या RVM का प्रयोग किया जाएगा, और अगर RVM से धांधली रुकती है तो EVM समाप्त हो जाएगी, RVM ही जो है चलन में आ जाएगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या यहाँ पर विपक्ष के तमाम नेता प्रोटेस्ट करेंगे या फिर आवाज़ उठाकर बैलेट पेपर की बात करेंगे? क्यों? क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव भी नज़दीक है, जहां पर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। लेकिन EVM को लेकर आपकी क्या राय मशवरा है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9NEWS।